Shivani विवाह भवन, zero mile N H thirty one, Naugachia. शादी विवाह, सालगिरह, रिंग सेरेमनी, जन्मदिन सहित किसी भी प्रकार के पार्टी फंक्शन एवं मीटिंग के लिए जरूर पधारें। तिरपन सौ वर्ग मीटर का हॉल ताकि आप अपने परिवार के साथ बैठकर ले आनंद। ग्लास मिरर वॉल ताकि अंदर से लें बाहर के खूबसूरती का नजारा। पूर्णतया वातानुकूलित सभी आधुनिक सुविधाओं के साथ शिवानी मैरिज हॉल। संपर्क सूत्र nine nine three one zero nine two six three two, nine five three four three one six four six four, eight four zero six nine four nine five three three. Naugachia का सबसे सस्ता, सबसे अच्छा विवाह भवन।
विधानसभा में तेवर दिखाने लगे deputy C M Tarkishore Prasad. Speaker Vijay Sinha बोले, पहले अपने विभाग को सुधारिए। नमस्कार, मैं हूं निधि झा और आप देख रहे हैं G S news. बिहार विधानसभा में आज बेहद दिलचस्प नजारा देखने को मिला। प्रश्नोत्तर काल में आज नगर विकास एवं आवास विभाग से जुड़े सवालों पर डिप्टी सी एम तारकिशोर प्रसाद जवाब दे रहे थे। एक एक कर सवालों का जवाब देने के दौरान तारकिशोर प्रसाद ने सदन में कहा कि विधायक उनके तेवर को देखे ना कि जवाब को। वेतन बंद होने पर डी ई ओ ने परिवार के साथ आत्महत्या की दी धमकी, कहा भगवान नीतीश सरकार में किसी मुसहर को ना मिले नौकरी। ऐसी घटना सामने आई है जो काफी हैरान करने वाली है। मामला बिहार के शेखपुरा जिले की है, जहां जिला शिक्षा पदाधिकारी नंद किशोर राम का एक वीडियो बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने पूरे परिवार के सदस्यों के साथ आत्महत्या करने की धमकी दी है। डी ई ओ का यह वीडियो बड़ी तेजी से Social media पर वायरल हो रहा है। अधिकारी इस वीडियो की जांच कर रहे हैं। साथ ही साथ जिला शिक्षा पदाधिकारी नंद किशोर राम ने संपर्क साधने की भी कोशिश जारी है। नाजिर का घूस लेते वीडियो हुआ वायरल, जांच का आदेश। Social media पर इन दिनों जिले के सिंहवाड़ा प्रखंड दफ्तर के अंदर घूस लेते वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि यह वीडियो सिंहवाड़ा प्रखंड कार्यालय के नाजिर का है, जहां नाजिर पद पर कार्यरत उमेश प्रसाद की काम के बदले एक व्यक्ति से घूस लेने के रूप में सत्रह हजार पाँच सौ रुपये लेते नजर आ रहे हैं। घर में लगी भीषण आग, लाखों की संपत्ति हुई जलकर राख। भागलपुर जिले के अकबर नगर थाना क्षेत्र के भावनाथपुर गांव में एक घर में अचानक भीषण आग लग गई। आगलगी की इस घटना के बाद लोगों के बीच दहशत का माहौल पैदा हो गया है।
नवादा में हथियार के बल पर बैंक लूट, दिन दहाड़े चौदह लाख रुपए लूट कर भागे बदमाश। इस वक्त नवादा से यह खबर सामने निकल कर आ रही है, जहां अपराधियों ने हथियार के बल पर बैंक लूट की एक बड़ी घटना को अंजाम दिया है। अपराधी दिन दहाड़े दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक से चौदह लाख रुपए की लूट कर फरार हो गए हैं। इस घटना से इलाके में हड़कंप मच गया है। पुलिस घटना की छानबीन में जुट गई है। अपराधियों का एनकाउंटर करेंगे जदयू विधायक गोपाल मंडल, कहा चार से पांच लाइसेंसी हथियार रखते हैं, जरूरत पड़ने पर ठोक देंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी के बड़बोले विधायक नरेंद्र कुमार नीरज उर्फ गोपाल मंडल ने एक विवादास्पद बयान दिया है। विधानसभा के बाहर पत्रकारों से बातचीत के दौरान गोपाल मंडल ने कहा कि वह अपराधियों का सफाया कर देंगे, यानी कि जदयू के विधायक बिहार में क्राइम कंट्रोल करने के लिए गोली का जवाब गोली से देने की सोच रहे हैं। दूल्हे का चेहरा देखते ही दुल्हन ने शादी से किया इनकार, बोली व्हाट्सएप पर फेशियल वाला फोटो दिखाकर सेट हुई थी शादी। एक ऐसी घटना सामने आई है जो काफी हैरान करने वाली है। दरअसल एक दुल्हन ने मंडप में दूल्हे को देखते ही उससे शादी करने से साफ इनकार कर दिया। दुल्हन ने जब दूल्हे को सामने से देखा तो दूल्हा बिल्कुल पसंद नहीं आया, इसलिए दुल्हन शादी से मुकर गई। तो दूल्हे को बिना शादी किए ही बैरंग वापस बारात लेकर लौटना पड़ा। कोरोना ने ले ली मेडिकल छात्रा की जान, कई अन्य छात्र भी हो गए हैं संक्रमित। हाल ही में राजधानी में कोरोना वायरस की वजह से छात्र की मौत का मामला सामने आया है। पटना सिटी के अगमकुआं नालंदा मेडिकल कॉलेज में एक छात्र की मौत की पुष्टि की गई है, जिसके बाद कॉलेज के अन्य छात्र काफी डरे हुए हैं। सरकार और जनता के बीच बहुत बड़ा गैप देखा जा रहा है। बिहार विधानसभा के बजट सत्र के दसवें दिन आज राजद की तरफ से भूमि सुधार को लेकर सदन में अंदर प्रश्न किया जा रहा था। इस मामले को लेकर राजद एम एल ए चेतन आनंद ने कहा कि हमारे सवालों का जवाब सरकार नहीं दे पाई। उन्होंने कहा कि सरकार और जनता के बीच बहुत बड़ा गैप देखा जा रहा है, जनता जो चाह रही है वह हो नहीं पा रहा।
शर्तिया इलाज, माला पहनते ही गैस्ट्रिक, ब्लड प्रेशर, गठिया, पाइल्स सहित सैकड़ों बीमारी से पाए निजात। होगा सफल इलाज, नहीं तो पैसे वापस। मात्र बहत्तर घंटे में असर शुरू। कीमत मात्र दो हजार एक सौ रुपये। फोन कर अभी ऑर्डर करें, घर बैठे प्राप्त करें। संपर्क सूत्र nine zero three one five six zero one six five, nine four three one eight eight four eight three zero.
आज की खबर में बस इतना ही, धन्यवाद। लगातार अपने क्षेत्र की खबर जानने हेतु Gs news के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और वीडियो को शेयर कर कमेंट जरूर करें।